गुद मॉर्णिंग इस्टुजेंट्स आज हम अपनी हिंदी फर्स्ट में चैप्ले नमबर नाइंटीन पढ़ेंगे जिसका नेम है बिल्ली चली दिल्ली यहां की एक पोयम है जो बिल्ली के बारे में है कि बिल्ली कैसे दिल्ली जाना चाहती थी और उसके साथ क्या हुआ गूम रही गली गली बिल्ली जाना है हर हाल में दिल्ली एक दिल्ली गली गूम रही है क्योंकि वो हर हाल में किसी भी तरीके से दिल्ली जाना चाहती है लेकिन बस न टैक्सी मिली कैसे जाए अब वह दिल्ली अब जाने के लिए ना तो उसको बस मिल रही है और ना ही उसको टेकशी मिल रही है तो वो दिल्ली कैसे जाएगी तभी दिखा एक प्यारा चूह बिल्ली का मन ललचा आया दिल्ली जाना भूल गई चूहे के पीछे पड़ी तभी उसे क्या हुआ एक प्यारा सा चूहा दिख जाता है छोटा सा, जिसे देखकर बिल्ली का मन लल्चा जाता है बिल्ली तो चुहे खाती है उसको चुहे बहुत पसंद है तो वो सोचती है कि इसको मैं खा लूँ दिल्ली जाना भूल गई और वो दिल्ली जाना भूल जाती है और चुहे की पिछे पड़ जाती है सामने अपने देख बिल्ली चुहे की बंद गई घिगी अपने सामने जब इतनी बड़ी बिल्ली उस चुहे ने देखी तो वो डर गया बंद गई घिगी घिगी बंद ना कहते हैं डर जाना तो चुहा तो बहुत डर गया बोला मौसी माफ करो, कामना मेरा तमाम करो अब चूहा बोला कि बिल्ली मौसी मुझे तुम माफ कर दो, मुझे मत मारो Next है आपका exercise सुनो समचो और बोलो बिल्ली, दिल्ली, टैक्सी, चूहा, पीछे, प्यारा, लल्चाया, धिग्गी और मौसी यह आपके कधिन चब भी है, इनको आपको revision करना है, लिखके देखना है, ताकि आप इने अच्छे से लिख पाओ अब बिल्ली को खाने में क्या-क्या अच्छा लगता है यह आपको बताना है बिल्ली किस से डरती है तो बिल्ली को खाने में क्या क्या अच्छा लगता है बिल्ली दूद मलाई चूहा सब कुछ खाती है और बिल्ली किसे डरती है बिल्ली डरती है कुद्टे से पंक्तियां पुरा करनी हैं आपको घूम रही गली गली बिल्ली जाना है हर हाल में दिल्ली सामने अपने देख बिल्ली चुहे की बंद गई गिगग नेक्स्ट है आपका चित्र देखकर कवता में आई पंक्तियां लिखनी है लेकिन बसना टेक्सी मिली चूहे की बंद गई गिगई नेक्स आपके प्रेश्ट में हैं आप कोनके उत्तर देने हैं कि बिल्ली कहा भूम रही थी बिल्ली जो थी वो गली-गली घूम रही थी बिल्ली को कहा जाना था बिल्ली को दिल्ली जाना था बिल्ली को क्या दिखा बिल्ली को एक प्यारसा चूहा दिखा बिल्ली बस या टैक्सी क्यों ढून रही थी बिल्ली दिल्ली जाने के लिए बस या टैक्सी ढूनती थी चुहे ने बिल्ली से क्या कहा चुहे ने बिल्ली से कहा कि मौसी मेरा काम तमाम मत करो और मुझे मत मारो कविता में से ढूंड कर लिखने हैं आपको दो पशु के नाम तो दो पशु कौन से थे हमारी कविता में एक चूहा और एक बिल्ली दो बाहनों के नाम लिखने हैं बाहन जिससे हम आते जाते हैं एक बस और एक टैक्सी शहर का नाम तो बिल्ली कहा जाना चाहती थी दिल्ली तो शहर का नाम क्या है दिल्ली अब नीचे दियेगे चित्रों को देख के नाम लिखकर उनमें रंग भरने हैं इन चित्रों को देखना है इनमें आपको कलर भरने हैं और इनके नेम लिखने हैं ओ